Hello everyone, welcome back to my channel Fabulous Corner. ये क्लिपिंग्स है, ये पूरी वीडियो है होई अष्टमी की, यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर की। ये देखिए, ये होई अष्टमी का पर्व अपने बच्चों के लिए इस दिन मदर्स फास्ट रखती हैं, वही पूजा की तैयारी मैं कर रही हूँ। ये होई माता का कैलेंडर है और ये मैंने पूजा की सारी सामग्री जोड़ ली है। कहानी सुनेंगे सुबह को हम और शाम को इसकी पूजा होती है। तो कहानी सुनने के लिए ये दूब रखी है मैंने और दो कलश पानी के तैयार कर लिए हैं। जी हाँ, इसमें दो कलश यूज़ होते हैं। करवा चौथ में एक कलश यूज़ किया था मैंने, जिसे करवा कहते हैं, और ये है सेई माता की फ़ोटो। ख़ास तौर पर आज इसी माला से मदर्स पूजा करती हैं। होई अष्टमी माता के कैलेंडर लगाकर मैंने दीपक जला लिया है, क्योंकि कहानी सुननी है तो दीपक जलाना है। वैसे प्रणव प्रेरित दोनों मेरे साथ हैं। देखिए, होई माता को स्थापित कर लिया है। होई माता के कैलेंडर पर पहले जो मदर्स, कैलेंडर तो नहीं होता था, पहले हाथ से गेरू से मदर्स दीवार पर ये बनाती थी होई माता की फ़ोटो और उसमें अपने बच्चों के नाम लिखती थी। तो मैंने भी अपने बच्चों का नाम इस कैलेंडर पर, इस फ़ोटो पर पेस्ट किया हुआ है। अब मैं दोनों कलश जो स्थापित करने हैं, इन्हें दो घड़ बोलते हैं, यानी कि दो कलश। तो इन्हें मैंने सतिया बना लिया है, फिर मोली बाँध दी है। उसके बाद कलश स्थापित करने के लिए हम पहले चावल बिछाएंगे। कुछ लोग चावल को अलग तरह से कलर करके भी बिछाते हैं, मैं ऐसे ही लगाती हूँ। और कलश में भी हम चावल डालते हैं। हर किसी की पूजा की विधि, उनका तरीका अलग-अलग हो सकता है, लेकिन भाव और पूजा का जो उद्देश्य होता है वो एक ही होता है। इस दिन मदर्स अपने बच्चों के अच्छे स्वास्थ्य और दीर्घायु की कामना कर अपने बच्चों के लिए उपवास करती हैं। और आज का जो उपवास होता है ये हम तारे को देखकर अपना उपवास खोलते हैं। और आज हमारे यहाँ तो निर्जल व्रत नहीं होता है, हम कहानी सुनने के बाद चाय वगैरह ले लेते हैं और शाम को फिर वही पकवान वगैरह बनाए जाते हैं। ये देखिए, दो घड़ लगाने के बाद इसमें ये स्याऊ माता की माला को पहना दिया जाता है और ये माला छोटी सॉरी बड़ी दिवाली वाले दिन मदर्स पहनती हैं। तो ये सबसे पहले मैंने तिलक लगा दिया है अपनी होई माता को, स्याऊ माता को कथा करने से पहले। और ये होई माता के आगे पहले गेहूं चढ़ाया जाता था, लेकिन अब गेहूं तो इजीली अवेलेबल नहीं है, तो अब चावल चढ़ाते हैं। और ये देखिए, मैंने भी अपने कैलेंडर पर अपने दोनों बच्चों के नाम पेस्ट किए हुए हैं। मैंने प्रेरित और प्रणव के साथ मिलकर कहानी सुन ली है। मेरी होई माता का व्रत शुरू हो गया है, होई अष्टमी का। तो आप सभी को भी होई अष्टमी की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। माता होई आप पर और आपके परिवार पर अपना आशीर्वाद हमेशा बनाए रखे। आप सभी के बच्चे निरोगी, स्वस्थ एवं खुशहाल रहें। और ये है आज का मेरा लुक।
ये भी ना जाने वो भी ना जाने, नैनों के रंग नैना जाने, मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा, हवा में होके मलंग। जग की कोई रीत न जाने, तो बस तेरी हुई दीवानी मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा हवा में होके मलंग। छोड़ा ही घर बार मेरा ओ मखना वे।
और अब ये है इवनिंग की क्लिपिंग। मैं किचन में आ गई हूँ Gulgule बनाने। हमारे यहाँ इन्हें मीठे पूड़े भी बोलते हैं। इन्हीं से हमारे यहाँ Ahoi Ashtami की पूजा की जाती है। तो मैंने पहले आधा ग्लास पानी में वन स्पून जो है सौंफ और इलायची के कुछ दाने मिलाकर बॉईल कर लिए, क्योंकि इनकी बाइट्स मुझे या मेरे बच्चों को पसंद नहीं है, तो मैं पानी में इन्हें बॉईल कर लेती हूँ। इससे सा, इनका सारा फ्लेवर जो है वो पानी में आ जाता है और उसकी बाइट्स भी मुंह में नहीं आती। और आधा ग्लास पानी में हम एक कप चीनी मिलाएंगे। गर्म पानी में चीनी को बस थोड़ा सा हमें घोलना है और पंद्रह मिनट के लिए उसे रेस्ट देना है। पंद्रह मिनट बाद चीनी अपने आप घुल जाती है। ये देखिए पंद्रह मिनट के लिए हम इसे साइड रख देंगे। अब मैंने इसमें डालने के लिए लिया है एक इलायची। ये आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप ज़्यादा ले सकते हैं। इसके मैं सिर्फ बीज यूज़ करूँगी। और थोड़ा सा मैंने ये सूखा नारियल ग्रेट कर लिया है। इसे भी मैंने बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट किया है। बिल्कुल बारीक बारीक आप ग्रेट कीजिए, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसमें किसी भी तरह के कोई ड्राई फ्रूट्स नहीं डलते। अब हम आगे की प्रोसेस करेंगे। ये जो हमने इलायची के दाने हैं और ग्रेटेड ये कोकोनट है, हम इसे पानी में अपनी चाशनी वाले पानी में मिला देंगे। अब एक कप मैंने लिया था इसमें चीनी, आधा ग्लास पानी। अब इसके साथ हम एक से डेढ़ कप हम लेंगे आटा। जी हाँ, मैदा इसमें नहीं यूज़ होता है, इसमें आटा यूज़ होता है। मैंने इलायची के दाने भी खोलकर इसमें डाल दिए हैं। और मैं दो तरह के Gulgule बना रही हूँ। एक बना रही हूँ मैं थोड़ा सॉफ्ट वाले और एक बना रही हूँ क्रिस्प वाले। और इनकी शेप और बैटर भी इनका अलग-अलग बनाया जाता है। जो पहले हम थोड़ा क्रिस्प वाले बना लेते हैं, उसके लिए हमें बैटर थोड़ा इस तरह की रनी कंसिस्टेंसी का चाहिए। तो अब इन गुलगुलों को तलने से पहले हमें ये भी ध्यान रखना है, ना तो हमारा तेल ज़्यादा गर्म हो ना ही ठंडा। और पहले आपको ऐसे पानी में हाथ डिप करने हैं, इससे आपके Gulgule आपके हाथ पर चिपकते नहीं हैं। मिड फ्लेम पर हमें ये पूरी प्रोसेस करनी है और इस तरह अपने सारे Gulgule डाल देने हैं। ये जो थोड़ा रनी पेस्ट से हम Gulgule बनाते हैं ये बहुत क्रिस्प बनते हैं और डोंट वरी, ये बिल्कुल भी चिपकते नहीं हैं। आपको इसमें एकदम से करछी नहीं लगानी है, पहले इसे अच्छे से फ्राई होने देना है, आपको इन्हें पलटना है। ये देखिए बहुत अच्छे कलर इनमें आ गया है, गोल्डन ब्राउन कलर का। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। अब हम इन्हें एक किचन पेपर पर निकाल लेंगे और ये उससे क्या होगा, जितना एक्स्ट्रा ऑयल है वो सब उस पर एब्जॉर्ब हो जाएगा। अब ये देखिए दूसरी तरह के पुए बनाने के लिए इस तरह का थिक हमें पेस्ट चाहिए और ये बहुत आसानी से बनते हैं और बिल्कुल गोल गोल बॉल की तरह ये बनते हैं। ऊपर से ये क्रिस्प होते हैं और अंदर से सॉफ्ट। ये देखिए बिल्कुल इनकी शेप जो थी होती है वो बिल्कुल इस तरह गोल बॉल की तरह होती है। इन्हें भी हम मिड फ्लेम पर फ्राई करेंगे। और ये देखिए हमारे दूसरे Gulgule भी बनकर तैयार हैं। अब हम शाम की पूजा करते हैं। शाम की पूजा के लिए सबसे पहले होई माता के आगे जोत जलाते हैं और हमारे यहाँ इन गुलगुलों के साथ ही पूजा की जाती है और बायना निकालते हैं। अपने घर में, परिवार में किसी बड़े को वो बायना पूछ कर दिया जाता है और होई माता की पूजा में स्पेशली कपड़े का ज़रूर यूज़ किया जाता है। बायने में जो श्रृंगार के सामान के साथ आप जो भी रखें, लेकिन आपको कपड़ा एक ज़रूर रखना होता है। तो अब मैंने सब होई माता को तिलक लगा दिया है और ये होते हैं होई माता की माला में पहनाए जाने वाले चांदी के मोती। इन्हें बच्चे भी बोलते हैं, सेई के बच्चे। तो ये मोती इस तरह हर साल दो मोती अपनी माला में डालने होते हैं। जब तक आप डाल सकते हैं आप डालिए। तो मैं हर साल डालती हूँ दो दो मोती अपनी माला में। ये देखिए, अब मुझे ये नहीं बनवानी पड़ेगी क्योंकि मेरी माला थोड़ी छोटी हो गई है, धागे भी इधर उधर हो गए हैं। तो ये मैंने पहना दिए। ये यहाँ पर मुझे नहीं मिले तो ये हर साल मेरी मम्मी मुझे इंडिया से देती है। तो ये मैंने अपनी माला में सेई के बच्चे ये मोती भी पहना दिए हैं। अब हम आगे की पूजा शुरू करते हैं। अब हम अपनी इस माला को तिलक लगाएंगे, धूप दीप दिखाएंगे और अपने बच्चों को मैं फिर कलावा बांधूंगी और आगे की पूजा हम करेंगे। ये माला बड़ी दिवाली वाले दिन सुबह को पूजा करने के बाद हम मदर्स जो होती हैं वो अपने गले में पहनती हैं पूरे दिन के लिए। और जो ऊपर वाला कलश है उससे हम आज अर्घ देंगे तारे को और पूजा करेंगे। और जो नीचे वाला कलश है, इस कलश में भरे हुए पानी से हम हो बड़ी दिवाली वाले दिन अपने बच्चों को नहलाते हैं। उनके नहाने के पानी में, फैमिली मेम्बर्स के नहाने के पानी में इसका थोड़ा-थोड़ा ये जल डालते हैं। इसका भाव ये होता है कि इस पानी से नहाने के बाद आप पूरी तरह से निरोगी और स्वस्थ रहते हैं। अब हमने भी कलावा बांध लिया है, मोली बांध ली है, तिलक लगा लिया है। अब हम होई माता की पूजा शुरू करते हैं। ये देखिए शाम का टाइम हो गया, तारे निकल आए हैं। मैंने अर्घ देकर अपना व्रत पूरा किया। I hope आपको मेरा आज का होई अष्टमी व्लॉग ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और आजकल मैं बहुत अच्छे शॉर्ट वीडियो भी बना रही हूँ, तो मेरे चैनल पर जाकर शॉर्ट्स पर क्लिक कीजिए, तो वहाँ को आपको अपने फेस्टिवल के लिए, styling के लिए बहुत अच्छे आइडियाज़ मिलेंगे। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।